नई बीमारी लाइक, शेयर, इस्टाग्राम, फेस्बुक, यूट्यूब, सोसल मीडिया, मेरा चेहरा, मेरी पोजिशन ये एक नई बीमारी है जो समाज के अंदर बहुत तेजी से फैल रही है बहुत सारे बच्चों की जान जा चुकी है और बहुत सारे बच्चों की जान इसमें जाने को त्यार है बहुत सारे बच्चे और बड़े बुड़े इसमें मनोवज्ञानिक रूप से मेंटल रूप से फश चुके हैं, बीमार हो चुके हैं, डिप्रेसन में जा चुके हैं चिर्चिडे हो चुके हैं और बहुत सारे बच्चे युवा जवान अभी जाने वाले हैं घर घर में कौने कोने में हर जगे ये डिसीजी ये बीमारी बहुत तेजी से फैलती जा रही है अगर आप विपस्ना करते हैं अगर आप बुद्ध के समय की मनोवग्यानिक जानते हैं और मन के उपर उन्होंने एक अभी धम पीटक से सारा का सारा जितना भी साहते बाद में बनाया गया जो बाद में यार करके लिखा गया वो सारा मनोवग्यान के उपर है और आर्टिफीशल इंटेलिजेंट जो आर्टिफीशल इंटेलिजेंट है जो कृतिम जानकारी है वो सारी की सारी उसी अभिधम पीटक या उसी बुद्ध के संधान के उपर रातारे हैं ये लाइक शेयर और सेलफी इसका जो रोग है या जो उसकी बीमारी है या इसके डिशीज है ये कैसे आती है और कैसे बनती है ये बहुत सिंपल सा उन्होंने बहुत पहले ही बताया हुआ है बुद्ध बताते हैं कि मनुस्य को बीमारियां कैसे लगती है एक मार शब्द उन्होंने दिया देवपुत मार मार इसलिए बहुत ज़्यादा इंपोटेंट है मैंने एक वीडियो मार का बनाया है जो आशन करता है उसमें वो मारा जाता है मार उसको अपने कबजे में ले लेती है जब प्रसद्धी का रोग किसी को लग जाता है फिर वो मिर्तु के आसपास आना शुरू हो जाता है और मिर्तु उसको अपने कबजे में ले लेती है मार का जो आखरी घर है वो मिर्तु है मार शोहरत का कोई साहिल नहीं होता ऐची एक बात बताई गई है शोहरत का साहिल नहीं होता मतला जो प्रशदी है जो फेमस है जो फेम है वो समुदर में बीच में गए हुए व्यक्ति की तरह है जिसका कोई भी बैंक किनारा या साहिल टट नहीं होता यानि के वो कभी भी टट प मिलेगा कोई जगे नहीं मिलेगी तो वो पानी के अंदर ही मर जाएगा उस प्रसिद्धी के अंदर ही मर जाएगा एक सबस्य आये थी हमारे साथ में जो 97-98 में आये थी हमें एक खबर चलवानी थी उस समय आज तक को आदा घंटा दिया गया था सरकारी टेली तो आज तक प्रवाम आता था आज तक बड़ा फेमस था लोग उसका इंतियार करते थे क्योंकि आज तक जो न्यूज लेका रहा था वो अलग तरह से पेश करते था सरकारी न्यूज थोड़ा पोजिल लगती थी हो उनके मुकावले हाला कि सकाई न्यूज जदा अच्छी होते थे तो आज तक चटक मठक के साथ में एक न्यूज को पेश करता था लोग उसको देखते थे हम न्यूज लेके गए आज तक के पास के हमारी ये न्यूज लगा दो बहुत इंपोटेंट ह तो वहाँ पे जो समयासर को पेश करते थे मिश्टर एस्पी सिंग उन्होंने हमसे कहा कि इस न्यूज में तो कुछ है ही नहीं यानि ये न्यूज तो बहुत सिंपल सी है इसको कौन देखेगा तो हमने कहा बई ये तो न्यूज तो न्यूज है आप इसको दिखाईए तो जिसको देखने होगी देखेगा करें नहीं यहां तो जिस न्यूज में कुछ चटक पटक होती है वो चलती है तो हमने पूछागी भी चटक पटक किस तरह एगी कुछ धन्ना प्रदेशन करो कुछ क्या बोलते हैं ऐसा करो जिससे लोगों का आकशन हो तो हम उनकी बात अपनी मांगे मानने के लिए अपने आपको अगल लगा दी या भूखरतल करती हूँ चटक मठक है वो रगने मैं ऐसा तो नहीं कह रहा आशे उनका ऐसा ही था चटक मठक न्यूज में क्या चटक मठक होती है समझ गे तब हमें पहली बार हैसास हुआ कि न्यूज को बेचन करने के लिए बच्चे बुड़े सब इसकदर लगे हुए हैं कि वो भॉंडी से भॉंडी हरकत भी कर रहे हैं ऐसे ऐसे एप आगे हैं जिसमें आदमी और बच्चे सब अलग अलग तरह से हर अलग स्टाइल में ताकि लोग उनको देखें अच्छा काम तो करने ही पाते क्य नहीं होती हैं अगर बुरे काम सारे किये जा रहे हैं इतने ज़्यादा फेक न्यूज इतने ज़्यादा फेक आइटम और इतने ज़्यादा चीजें वीउस के लिए हैं कि लोग हमें देखें तreारी चाणिशन्छे Domus गटिया टाइप की जो वीडियो आते हैं जो मनवग्यानिक रूप से बिमा लोगों के हैं वो आप लगाता लगाता देख रहे हैं फोटू भी देख रहे हैं और उसको लाइक कर रहे हैं और उसको देखे प्रसन हो रहे हैं उसको acceptance दे रहे हैं उसको माननेता दे रहे हैं यानि कि आप भी वैसे ही होते जा रहे हैं नेता अपनी प्रिस्दी पाने के लिए एक से एक बुरा आइडिया एक से एक बुरे विचार एक से एक बुरे भाशन दे रहे हैं ताकि पूरे फेस्वुक पे पूरे इस्टाग्राम पे पूरे यूटूब पर पूरे सोचल मीडिया में सिर्फ वही चंके रात और रात प्रिस्द होने के लिए आदमी जितनी उटी हरकत कर सकता है जो सोच से परे कभी रही होंगी वो भी कर रहा है ये एक मांसिक बीमारी है जो बहुत तेरी से पढ़ गई है उन लाइक से उन शेर से कहीं कुछ होने वाला है नहीं क्योंकि किसी को अगर मालों 10 लाइक मिले किसी को एक लाइक मिले और किसी को एक लाइक मिला और किसी को 0 लाइक मिला तो भी उससे क्या होने वाला है और क्या मिलने वाला है थोड़ा revenue YouTube जैसी company क्योंकि YouTube तो चायती है या जो company है वो तो चायती है कि उनका channel लोग ज़्यादा ज़्यादा देखे उनका internet मिलता है internet से उनको पैसा आता है internet बहुत मोटा पैसा उनको देता है जब आप internet package खरिते हैं तो सारे जितने भी इस तरह की broadcasting company है उन सब को share मिलता है इसलिए वो तो चायते हैं कि आप अधिक से अधिक TV पर अधिक से अधिक mobile पर अधिक से अधिक computer पर उनकी चीज़ें उनके content को देखें ताकि उनका internet खर्च हो और internet का share उनको आए इसलिए वो लगातार एक से एक बड़े game देती है सारे जितने भी game आते हैं या जितने भी भौणी चीज़ें आती हैं वो सारी की सारी मार पर आधरित होती है मार का मतलग है या तो वासना उनके भरी होगी या उनके अंदर crime भरा होगा या उनके अंदर हिंसा भरी होगी या उनके अंदर गाली गलोश भरी होगी या उनके अंदर जो ethics है वो anti-moral होगे यानि के सदाचार के बपीत होगे वो वेवचार पे आधरित होगे या वो बुलकुल परंपराओं को उल्टा करने वाले होंगे या वो जीवन के विरुद पद्धती प्राधारित होंगे या वो प्रक्रती के अगेंश्ट में होंगे नेचर के अगेंश्ट में होंगे जो सरीर को नुकसान पहुचा रहे होंगे और मन को नुपसान पहुचा रहे होंगे लोग एक से क्रिमिनल हकते कर रहे हैं एक दूसरे को मार रहे हैं सिर्फ इसलिए है कि मीडिया उनको अटेंशन दे रहा है लोग उनको अटेंशन दे रहे हैं देखो क्या किया इसने वहाँ फायर किया इसने वहाँ गोली चलाई इसने वहाँ ऐसा किया इससे प्रसद्धी पाने वाली बीमारी लगातार बढ़ रही है इसके रिजट लगातार बढ़ रहे है भगवार बुद्ध ने इसको प्रसद्धी के रूप में मार के रूप में बताया था कि मार जब प्रसद्धी को सर में एंटी हो सकती है उसको बोल दीजिए मीडिया वाले अपने व्यूज इखटा करने के लिए अपना पैसा इखटा करने के लिए उसको चलाएंगे बारवार और उसमें तलका लगा के जो उसका टाइडल है वो बड़ा ही ऐसा बनाएंगे कि देखो इसने क्या किया ये जानकर आपको मिलेगा इतना फाइदा ऐसा देखकर आप बनेंगे कवड़ पती उस व्यक्ति ने ऐसा किया तो उसको मिले 10 लाग ये नहीं जाना तो कुछ नहीं जाना ये जीवन की चार बातें आपको हमेसा सुखी रखेंगी ऐसा करेंगे तो आप बन जाएंगे अरब पती इस तरह के अनरगल बात है टाइटल सिर्फ बेचने के लिए डालते हैं सारा सैक्स जतना भी है वो उसमें फोटो लगाते हैं इसलिए कि पिरसदी वीव और लाइक उसमें आए बेसक समाज गटे में जाए भगवान बुद्ध ने बहुत पहले मार के रूप में इसको बताया इसका उन्होंने उपाया बताया कि आपको विपसना साधना में जाते रहना चाहिए विपसना साधना के 200 सेंटर पूरी दुनिया में है 100 के करीब सेंटर पूरी इंडिया में है विपसना के लिए आप विपसना सब टाइप करेंगे तो उसका app भी है वो आ जाएगा या dhamma.org पर जाएगे तो वहाँ booking करा सकते हैं फिरी है निन्नी सुल्ख है आप अगर अपना देश बचना चाहते हैं अपने आपको बचना चाहते हैं अपनी सभैता बचना चाहते हैं अपना समर्समाज बचना चाहते हैं जल्दी के लिए जितना जल्दी हो सके आप या तो विपसना कर ले है या इसको छोड़ देए ये नई बीमारी है ये बहुत बच्चों को चपिड में ले चुकी है बच्चे अपने एजुकेशन खाना सब छोड़ चुके हैं उल्टी सीदी हरकत कर चुके हैं आपने देखा होगा कैई गेम ऐसे आये हैं जिनमें बच्चे सुसाइड करके मर जाते हैं बहुत सारे बच्चे सेल्फी लेते समय पानी में बह जाते हैं दिवार से गिर जाते हैं मिनार से गिर जाते हैं बहुत सारे बच्चों की सियत खराब हो चुकी है बहुत सारे बच्चों की आँखें खराब हो चुकी है बहुत सारे बच्चे हैं जिनका मन नहीं लगता बहुत सारे बच्चों को मोबाइल की भीमाई लग चुकी है अगर मोबाइल उनके पास नहीं होगा तो वो अनीजी हो जाते हैं बेचेन हो जाते हैं परिसान हो जाते हैं बहुत सारे लोग उनके पास नया मोबाइल नहीं है अच्छा मोबाल नहीं है इसलिए डिफ्रेशन में चले जाते हैं बहुत सारे लोग घर से पैसे चुड़ा के इंटरनेट खरिते हैं और इंटरनेट में डिलवा के उसमें जो गंदी गंदी या बेकार या जो ऐसी सेक्सल पिच्छन हैं उनको देखते हैं उन फोटो को देखते हैं बहुत सारे बच्चे कौने में बैठके जब बात करते हैं चीत करते हैं इसका मतलब कि वो अच्छा काम नहीं करें क्योंकि जो व्यक्ति अच्छा काम करेगा वो बिल्कुल खुले में करेगा और सबसे बड़ी बात यह है कि कोई भी आदमी अगर अच्छा काम करेगा तो वो अपने मॉबाइल में लौक लगा के नहीं रखेगा अपने मॉबाइल में कोई कोड फीड नहीं करेगा परिवार में सबके मॉबाइल अगर खुले हुए हैं इसका मतलब परिवार ठीक है और अगर परिवार में सब लोगों ने अपने मॉबाइल में लौक कोड ला रखे हैं कोड फीड कर रखे हैं और एक दूसरे से मॉबाइल को चुपाते गूमते हैं का मतलब उनके मोबाइल में अच्छी सामिक्रिया नहीं है इसलिए वो छिपाते हैं धन्यवाद